एक मेंडको का समोह जंगल से गुजर रहा था, तभी उनमें से दो मेंडकिया एक गहरे गड़े में गिर गई जब बाकी मेंडकिया ने देखा कि गड़ा कितना गहरा है, तो उन्होंने दोनों मेंडकियों को बताया कि उनके लिए कोई आशा नहीं बची है हालांकि दोनों मेंडकिया अपने साथियों को नजरंदाज करते हुए गड़े से बाहर निकलने की कोशिश करने लगी इतने प्रयासों के बावजूद गड़े के उपर के समूह की मेडकिया अभी भी कह रही थी कि वे बस हार मान ले क्योंकि वे कभी बाहर नहीं निकल पाएंगी अंतह दो मेडकी मेंसे एक मेडकी ने समूह की बात का ध्यान दिया और उसने हार मान ली और अपने मौत के लिए गहराई में उचल गई जबकि दूसरी मेडकी बाहर आने के लिए कोशिश करती रही फिर से मेडकी के समोह ने उससे कहा कि उसे दर्द को खतम करना चाहिए और बस मर जाना चाहिए वह उनकी बातों को नजरंदाज करती रही और बाहर निकलने के लिए मेहंत करती रही कोशिश करते हुए आखिरकार वह बाहर निकल ही आई जब वह बाहर निकली, तो दूसरे मेड को ने उससे पूछा, क्या तुम्हें हमारी आवाज नहीं सुनाई दी, मेड की ने कुछ जवाब नहीं दिया, उनके कई बार पूछने पर भी मेड की जवाब नहीं दे रही थी जिससे समोह को समझ आया कि वह बहरी है और पूरे समय उसे लगा कि वे उसे प्रोजसाहित कर रहे थे, जिसकी वजह से वह महंट करती चली गई इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है दूसरों की नकारात्मक राय से खुद को न रोकें, अपने लक्षयों की प्राप्ती में ध्यान से केंद्रित रहें, खुद पर विश्वास रखें और नकारात्मक लोगों को अंदेखा करें